जिन्दगी देने वाले सुन तेरी दुनिया से दिल भर गया मैं यहां जीते जी मर गया रात कटती नहीं दिन गुजरता नहीं जख्म ऐसा दिया ऐकि मरत भरता नहीं आख बिरान है दिल परेशान है गम का सामान है ऐसे जैसे जादू को ही कर गया जिन्दगी देने वाले सु बेखता तुने मुझसे खुशी छीन ली जिन्दा रखा मगर जिन्द की छीन ली कर दिया दिल का खुन चुप कहां तक रहूं साप क्यू ना कहूं तु खुशी से मेरी डर गया जिन्द की देने वाले सुनु गीत सुन्दर है, संगीत भी सुन्दर है, मगर सब्द भी सुन्दर है, मगर अर्थ सुन्दर नहीं है, कोई बार सुन्दर लगने से ही सुन्दर नहीं हो जाती है, जैसे आपने देखे होंगे इंद्रानी का फल होता है, बाहर से बहुत सुन्दर दिखाई पड़ता है, मगर चखने जब आप जाओगे तो एकदम तीता-तीता हो जाएगा ऐसी ऐसा एक गीत है, इस गीत में मुल्भुत गल्टी यह है कि इसमें खहता है बिक्ती परमात्मा से या जिन्दगी देने वाले से कि जिन्दगी देने वाले सुन तेरी दुनिया से दिल भर गया जिन्दगी हमको किस ने दिया है हम मानते हैं ऐसा कोई एक भगमान जैसा है जो हमको जिन्दगी देता है और इस जीवन में दुख परिशाने चिंता देता है इस कारण हमको ये दुनिया ये जिन्दगी हमको इस से हमको हमारा दिल भर गया तो अब हम यह जिंदगी जिसले जिंदगी दिया है तीरे जिंदगी मुझे पसंद नहीं इसलिए तुझे ही तीरे जिंदगी लोटा रहा है मगर यहाँ कोई भी जिंदगी देने वाला बैठा हुआ नहीं यहां दो नहीं है एक जिन्दगी देने वाले एक जिन्दगी लेने वाले आप मानते हो भगमान जिन्दगी देने वाले है और आप खुद को मानते हो जिन्दगी लेने वाले है और जिन्दगी देने वाले ने आपको ऐसा ये जिन्दगी दिया जहां जीती जी आप मर गए ह आपका रात करता नहीं, दिन गुजरता नहीं, ऐसा जख्म दिया है कि भरता नहीं, आख बिरान है, दिल परेशान है, गम का सामान है, जैसे जादू कोई कर गया, जिन्दगी देने वाले सुन, इसे मुल्भूत ब्रह्म यह है, हम किसी एक सक्ति को उपस्तित करते हैं, जो हम से भिन्ना होती है, और वो हमको देती है, मगर अस्तित्व का सत्य यह है, यहां न कोई जिन्दगी देने वाले है, न कोई जिन्दगी लेने वाले है, यहां केबल जिन्दगी होती है, केबल जिन्दगी होती है, आप अपने को कुछ मानते हो अलग, आप अपने को मानते हो कि कोई भिन्न हो, अलग हो, कोई खास हो, आपको एक खास बात हो, तो इसे कारण ये भरम पैदा हो जाता है, आप अपने को मानते हो, आप भिन्न हो, आप कुछ हो, आप मही हो, जब अपने को आप मही कहते हो, फिर उसको आप कहने पहना पड़ेगा कि तू जिंदगी देने वाला है तो भगमान है भगमान और हम दो नहीं होते हैं जिन्दगी एक होती है दो नहीं होती है जिन्दगी में ऐसा कोई नहीं जिन्दगी ऐसा कोई प्रोडक्ट नहीं को कोई सैमान को उत्पादन कर रहा है और भगमान ऐसा कोई एक अफिस में बेठा हुआ आदमी जो नि स्रिष्टि से स्रिष्टा भिणन नहीं एक फुल फुल रहा होता है, ऐसा नहीं है कि एक फुल फुलाने वाला होता है, वो बैठ के रखता है, रहता है, और फुल को बनाता है, जब फुल फुल रहा होता है, उसकी सुगंद उड़ रही होती है, तो वो स्रिष्टी में अंदर ही स्रिष्टा छिपा हुआ होता है, ज अपने को अलग मानते हैं इसे कारण हमारे जिंदगी ऐसा हो जाते के रात करती नहीं दिन गुजरता नहीं। और में दुनिया से हमारा दिल भर जाता है। क्योंकि हमने गलत प्यक्ख्या कर लिया, हमने दो बना दिया, एक अपने को बना दिया, एक भगवान को बना दिया, जहां दो नहीं है, वहां दो मानेंगे, तो भ्रम में पर जाएंगे आप, और जिन्दगी ऐसी हो जाएगी, जहां रात भी ने इकटेगी, दिन भी गुदर किसी ने दिया नहीं है किसी को भी आपको दुख देने से मज़ा नहीं आएगा और भगमान तो ऐसा होई ही ने सकता जो आपको दुख और परिशान देता है और खुस होता है अगर ऐसा है भगमान होता है और वो हमको जिंदगी देता है और इस जिंदगी में गम और दुख परिशानी देता है, तो वो कैसे भगमान है, वो परफिड़क प्रवृति वाले, वो तो मानसिक रोगी होगा, दूसरे को दुख देकर जो आनंदित होने वाले हैं, वो मानसिक रोगी होते हैं, तो क्या आपका भगमान मानसिक रोगी है, क्या वो दुनिया देता है आपको द आहें। और किसी को फुर्षद भी नहीं, आपको धुख देने। मगर हम अपने को माननते हैं कि कुछ विशेश हो गया। अपने को कुछ अलग माननते हैं, विशेश माननते हैं और हमको जो धुख और परिषानी होती है। उसको भी हम बड़ा कर लेते हैं, आप में देखे होंगे ना, ऐसे बहुत लोग होते हैं, जिनको छोटी मुटी परिशानी हो जाती है, तो उसको बड़ा चारा के कहने लगते हैं, किसी को छोटा मुटा बुखार आ गया, वो एक दम से कहने लगे कि मुझे तो कैंसर हो गया, कैंसर हो सकता है, तो लोगों को अपने दुख को बताने में भी अहंकार का अनुभव होता है, इसलिए लोग पताते हैं, क्योंकि इसमें ये बात होती है, कि आप कहते हैं, मुझे दुख दे रहा है पखमान, तो इसमें भी अहंकार है, जिन्दगी देने वाले सुन, यह अ पहंकार है उसका, वो यह कह रहा है, रात कटती नहीं, दिन गुजरता नहीं, तो इसका अर्था क्या है, वो कह रहा है कि मैं इतना विशेश हूं कि भगमान मुझे ही दुख दे रहा है, मेरा दिन कट नहीं रहा है, तो मैं इसमें खड़ा हुआ। तो आप इतने मुल्यवान कि भगमान को आपके लिए अलग से सुचना पड़े। आपको अलग से कोई सजा का विवस्ता करना पड़े। तो इस तरह आप कोई अलग चीज नहीं हो। वास्तम में यह दुख दर्द का जो हम अनुवफ करते हैं वो भी अहंकार का ही अनुवफ होता है। नहीं तो दुख दर्द इत्यादी हो नहीं सकता क्यूंकि अगर आप नहीं हो तो किसको दुख होता है किसको जख्मा होता है किसको गम होता है गम दुख दर्द होने के लिए आपको होना पड़ेगा तो अहंकार को ही यह सब चीज़े होती है अहंकार नहीं है, तो ऐसा नहीं होगा, आपको ऐसा नहीं लगेगा कि रात करती नहीं, दिन गुजरता नहीं, वो अहंकार को लगता है अईसा, क्योंकि अहंकार अपने को खड़ा कर देता है बीच में, भगमान से अपने को अलग सोच लेता है, और अपने को विशेश तरीक सोच के मेरे लिए कुछ टाइम निकाल के इस तरह दुख देता है तो अपने को हम बड़ा मान रहे होते है तो जीवन का सत्य है कि यहां अहंकार नहीं है मैभाब नहीं है हम सब अस्तित्तु के साथ जुड़े हैं यहां दो चीज है ही नहीं हमारा सरीर है देखो आप यह जो सरीर होता है यह अलग नहीं होता है यह जुड़ा हुआ है हमारा सरीर अक्सिजन के साथ बायू मंडल से जुड़ा हुआ है जल के साथ जुड़ा हुआ है अन्न के साथ जुड़ा हुआ अगर आप इस शरीर को इस प्रतिवी से अलग कर दो, तो यह जी नहीं पाएगा, तो अलग नहीं है ना, तो महीं जैसा कहाँ पर है, ऐसे आपका मन है, आपके मन में जो बिचार चलते हैं, वो भी कोई अलग नहीं है, वो जो बिचार मन में आपके चलते हैं, इस समाज से, ज न शरीर आपका है, न आप निर्णे करके पैदा हुए हो, न आप निर्णे करके आपका मुर्तिव होगा, न आप जो चाहते हो जीवन में वो प्राप्ता होगा, तो इसका अर्थ ये है कि अस्तित तो एक होता है, वही वही होता है, हम होते नहीं, मगर हम अपने को खड़े कर लेते हैं, अपनी को हम ब्यक्ख्या करके मैं बना देते हैं, जो चीज हम नहीं है, उसको हम मैं कह देते हैं, जैसे सरीर है, सरीर तो मैं हो नहीं सकता, सरीर अलग तो हो नहीं सकता, सरीर अगर अलग हो सकता, तो आप इसको उस जगह पर ले जाओ, जहां हवा नहीं चलती, जह सुरज नहीं उपता, क्या उस जगह पर सरीर बच सकता है, अगर उस जगह पर सरीर बच सकता है, तो ही हम मान सकते हैं कि सरीर कोई अलग चीज है, भिन्न चीज है, मगर सरीर भिन्न चीज नहीं है, ये देखना है न, सरीर कोई अलग चीज भिन्न चीज नहीं है, ये प्रकृत द्वारा जुड़ी हुई है, ऐसे हैं मन वह भी भिन्ना चीज नहीं है, वह भी जुड़ा हुआ है, समास से, परमपरा से, तो इसमें क्या चीज है जिसको आप कहते हैं कि मैं, कहीं पर भी नहीं है मैं, या कहें कि जिबन है, या कहें कि परमत्म है, बात है की, तो आप तो इसमें कतई ही हो ही नहीं अलग, तो आप अपने को मानते हो पहले कि मैं हूँ, अब यहां से आपकी जिन्दगी दो भागों में विभक्त हो जाती है, तो आपकी अलग जिन्दगी हो गई, और एक वो जिन्दगी जो है, तो आपका निर्माड करने वाला है, जिन्दगी देने वाला, सुन, तो उससे आप बात करेंगे, आप किस से बात कर रहे है, कवन है, जो आपका निर्माड कर रहा है, कोई भी नहीं है, जो आपका निर्माड कर रहा है, कोई भी नहीं है, जो आपको जिन्दगी दे रहा है, आ आप ही नहीं वो उसी की जिन्दगी है परमात्मा का ही जिन्दगी है आपका जिन्दगी नहीं यह भाई यही ब्रह्मे ना आप परमात्मा के जीवन को अपना जीवन मानते हो तो फिर ये सब होगा रात नहीं कटेगी दिन नहीं गुदरेगा जिन्दा रखा मगर जिन्दग तु खुशी से मेरी डर गया, जिन्दगी देने वाले सुन, देखे बात, भगमान से हम कह रहे हैं, तु खुशी से मेरी डर गया, मुझको खुशी देखकर तुझे परेशानी हो गई, तो क्या परमात्मा महिन कहाना, क्या वो मानसी ग्रूगी है, सेरोचिस्ट है, सेरोचिस्ट का अर्थ होता है, जो दुसरी को दुख देके हसता है, मजा आता है, क्या परमान इस तरह है, तो हम खुद ही ये बात ऐसी है, जिन्दगी की बात, हम खुद ही एक माननेता बना लेते हैं, वो माननेता ये है कि मैं हूँ कुछ अलग सा, भिन्न स तो यहां से जिन्दगी में हम फस्ट आते हैं, और कहेंगे तू है, भगमान को कहेंगे कि तू भिन्ना है कोई, जो मुझे तू परिशान कर रहा है, तो दो भागों में हम बांड देंगे, और एक जाल फैलाएंगे जीवन में, जैसे मकडी जाल फैलाती है, मकडी खुदी अ और बाद में उसी जाल में फस्ट आती है, और मकडी फिर चिलाती है, वो जाल में, मकडी जाल में फसी हुई है, तो जाल के वितर से मकडी कह रही है कि जिन्दगी देने वाले सुन, तेरी दुनिया से दिल भर गया, यहां तो महीं जिते ही मर गया, और रात करती नहीं, दि अपने ही फशा है अपनी माननेताओं के कारण अपने ही भितर से निकाल के वो ने जाल बना लिया अइसे हमने अपने ही माननेताओं से जाल बना दिया अपने को मैं कहे दिया मेरा कहे दिया तेरा कहे दिया तू कहे दिया भगमान बना लिया हमने किसी आकास में बेठा हुआ दाडी मुस्छ वाले वा कोई कमपनी चलाने वाले या कोई सरकार चलाने वाले ज्वेसे तो खुद ही हम भगमान को बना रही हैं और खुद ही भगमान को गाली दे रहे हैं, अमारा चुछ बगमान है थेदे क्रें, हमन bay पादने यहें, जब आतल पहन पास से न आ आप हो न भगमान है, न कोई जिन्दगी देने वाला है, न कोई जिन्दगी लेने वाला है, यहाँ एक ही चीजी, एक के अलावाद, दुसरा है ही नहीं, अगर एक ही है, तो दुख होगा, तो उसी को होगा, शुक होता होगा, तो उसी को होगा, अगर सच में ही आप भगमान पर विश भी शुक होता है तो भी उसी को आप तो हो ही नहीं ना आपके जिन्दगी में दुख है परिशानी है तो आपकी नहीं है वो भी भगमान की है क्योंकि आप अलग तो कुछ है ही नहीं ना आप तो एक माननेता हो तो साप साप जीवन को देखोगे जीवन का सत्य जानोगे तो यह बात मन में नहीं आएगे कि यहां, जिन्दगी देने वाले ने मेरे जिन्दगी बरबाद कर ली, जिन्दगी देने वाला मुझे दुख दे कर मजा लूट रहा है, और मैं तेरे जिन्दगी से भर गया, और तेरे जिन्दगी में वापिस करना चाहता हूँ, इस तरह आप आप कहोगे, ना मेरा रहेगा, ना तेरा रहेगा, एक रहेगा, अस्तित्तो एक है, आप हो ही नहीं, ये बात समझना है, आप हो ही नहीं, केबल, शरीर है, मन है, आत्मा है, इसमें आप कहीं पर भी नहीं, शरीर है, वो प्रकृति का है, प्रकृति के साथ जुड़ा हुआ है मन है वो समाज के साथ जुड़ा हुआ है परंपरा के साथ जुड़ा हुआ है आत्मा है तो अनंतता के साथ जुड़ी हुई है तो इसमें आप कहां पर हो आपका मैं कहां है यहां आपका मैं तो केबल एक माननेता है वो अहंकार है वो ही अज्ञान है वो ही ब्रह्म है तो उस तो यह कहना बंद कर दो, कि में कुछ हूँ, अपने को मिटादो, अपने को खोडालो, आप खो जो, सुन्य हो जाओ, फना हो जाओ, आपके बितर कुछ मैं भचे ही ना, तो ही आपको जीन का संधरी है, जीन का आनद, जीन कितना आनन्दित है, इसके हम पलपन भी नहीं कर. जब अंकार हमारे भी तर नहीं रहेगा तो जीवन का संदरी हमको अनुबब होगा अभी तो हमको अज्ञान का अनुबब हो रहा है ने क्योंकि हम मैं को मान के बैठे हैं मैं हमारा केंदा में है तो ये मैं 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 में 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 जो कुछ भी करोगे वहां से गम होगा, तो जिन्दगी देने वाले से फिर आप गाली करोगे, आप सुसाहिट करोगे, तो यह सब आपकी भ्रांतियां हैं, गलप ब्यक्या है, तो मित्रों, आप हो ही नहीं इस बात को जानने के लिए आप अपने भितर प्रवेश करें, जो जड़ पदार्त है, हमारी भितर जो जड़ता है, उस जड़ता को तोड़ना है, अंकार ही जड़ता है, वो चट्टान की तरह भीठा है, मान्नेताओं से, उसको तोड़ना है, और फना हो जना है, बिल्कुल सुन्ने हो जना है, तो इस तरह जब आप होगे, तो आपको जख वही करें तो तोई हो शो नई होगाा गॉप दुख होगा तोई होगा क्यों कि वहीं कि गम होनी के लिए कुछ भूना सब्सक्ता महिisas सप्ता है धिए किश्कु दुख होगा तो आप गॉप नहीं रहेगा आप जीवन के साथ एक जाओंगे तो इस तरह भी यह करो डिखियो जीवन का ही दुखे वही जाने, सुख है तो भी जानेंगे, सुख है तो भी आप आनन्दित नहीं हो जाएंगे, परसन्द नहीं हो जाएंगे, कि मुझे सुख हो गया, दुख है तो आप परिशान नहीं हो जाएंगे, कि मुझे दुख हो गया, मुझे दुख हो गया, ये भ पर आप कुछ इस तरह मेडिटेशन सेखना चाहते हैं तो मेरे साथ बात कर सकते हैं चाट कर सकते हैं उसका नमर और लिंक डिस्किप्शन में दिया है